नमस्कार दोस्तों ये डिजिटल ग्लोब चैनल को सब्सकाइब करने के लिए दबाएं सब्सकाइब को बटन और घंटी जरूर दबाएं नमर तीन क्या बीसी सकी बहनों को भी नवंबर से पहले मांदे मिल पाएगा क्या पार्टनर बेक एजनसियों की तरफ से दिवाली के लेकर कोई आफर जारी किया गया है या फिर क्या स्वयम साथा समूर की नौकरी सरकारी है या अर्धसरकारी या प्राइवेट इस चीज को भी हम लोग इस वीडियो में बड़े आसानी से देखेंगे नेशनल रूरल लिब्रियोड मिशन क्या काम करती है महलाओं को आत्म निर्भग बनाने के लिए क्या तरीका होता है और SRLM और NRLM में क्या अंतर होता है इन सभी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में बिल्कु को step by step बताने वाला हूँ बस एक निवेदन है अगर आप मेरी चनल पर नए है तो मेरी चनल को जरूर सब्सक्राइब कीजी और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि मेरे दोर अप्लोड की जाने वाली हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो दोस्तों बि जानकारी करने पर मजबूर करने जा रही है कि उनके मानदेय को लेकर सरकार क्या निड़े लेने जा रही है आने वाले शमय में उनका मानदेय क्या एक नमबर तक मिलेगा इस चीज़ के बारे में मैंने जो भी जानकारी हासिल किये मैं वो जानकारी आपको बताना चाहता दोस्तों जहां तक सवाल आता बैंकिंग कास्परिन सखी को लेके जो बैंकिंग डाचागत करम को काफी मजबूती परदान कर रही है और कई जगा बैंकिंग सखीयों को पुर्चाहित भी किया जा रहा है तो जहां तक मैं जानता हूँ आने वाले एक नउंबर से पहले यानि दिपावली से पहले बिसी सकी बहनों के साथ सभी मनरेगा मिट आगनवारी आसा बहने और रोजगार सेवकों के मांदे मिल जाएंगे क्या BC सकी बहनों को भी आने वाले शमय में यात्रा भत्ता दिया जाएगा जी हाँ बिल्कुल यात्रा भत्ता दिया जाएगा क्योंकि जिस तरीके से आसा बहनों और आगनवारी बहनों को दिया जाता ठीक उसी तरीके से यात्रा भत्ता भी दिये जाने का प्रावधान है ऐस मुझे लगता है क्या पार्टनर बेक एजंसी की तरब से दिवाली का कुछ आफर दिया जाएगा कमीशन को लेके तो जहां तक मेरा अनुमान है आने वाले शमय में बिना सरकारी आदेश के कोई भी पार्टनर बेक एजंसी कोई भी कमीशन में बदलाव नहीं करेगी दोस्तो उनके बच्चे भी आने वाले समय में किस तरीके से अपनी आजीविका चला सकें और किस तरीके से सिखषित हो सकें ताकि आने वाले समय में वो देश का नाम रोशन करें अगर हम लोग बात करते हैं National Rural Liberty Hood Mission के बारे में तो किस तरीके से सरकार के नारी सकती अभियान और आत्निर्भर अभियान को लेकर सही समय पर सही तरीके से सरकार के द्वारा समय समय पर परसिक्षर दिया जाता ताकि स्वेम साहता समूह का गठन करके महलाएं बड़े आसानी स अच्छा रूपए कमा सकें अगर हम लोग बात करते हैं SRLM के बारे में SRLM State Rural Liberty Hood Mission राजी की ग्रामीर आजीवी का मिशन इसका नाम है NRLM और SRLM में बस राज्य और केंद्र का अंतर होता है किस तरीके से आने वाले समय में सरकार इन दोनों संगठनों के तहत स्वेम साहता समय का गठन करकर बड़े आसानी से हजारो रूपए लाखो रूपए और स्वारोजगार कर सकते हैं ताकि आने वाले शमय में गाउं घर को काफी मजबूती मिले और किस तरीके से NRLM एक केंद्र प्रियोजित योजना है जो दिल्ली और चंदीगड के लामा सफी राज्यो तता संग राजी छेत्रों में कारवनित की जाती है मिशन के बित्र पोशर को कुछ ऐसे आधार केंद्र और राजी सरकार उपे बाटे गये हैं जैसे कि जो भी पूर्वत्तर के राज्यार राज्यार प्रदेश असम मरीपूर मेगाल है मिजोरम नागालें तिरपुरा और स परसे किम उसमें सरकार केंद्र सरकार 90% परसे देती राजी सरकार 10% राजी सरकार 25% परसे जेती है अग़र हम लोग संग राज छेत्र की बात करें जैसे कि उस सरकार के द्वारा कि रियानमित की जाते हैं उसमें स्वेम सायता समू अपना स्रम लगा कर उसी युजना को सफल बनाती तरीके साफ इनी युजनाओं को अर्द सरकारी जान सकते हैं तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया BC सकी बहनों का प्लान था कि मुखमंत्री जी को ग्यापन देना लखनों में जाकर हलाकि जो उन्होंने ग्यापन गुरकपुर में दिया था BC सकी बहनों के संगठन ने तो उम्हीत कीजिए आने वाले समय में शरकार आपके समस्याओं का नीवार जल्दी से जल्दी करेगी बस अगर आप अपने हक और अधिकार के लिए लड़ेंगे तो पका जित आपकी होगी तो आने वाले समय में आप अपने कर्तब बेकाँ अपने डूटी का निर्वहन आने वाले शमय में आप हर एक समस्या से वाकिफ हो सकें, हर एक सासना देश से परचित हो सकें, इसी के साथ मैं इस वीडियो को अभी यहां पे रोकता हूँ, बस उमीद करूँगा अगर आप मेरे चनल पर नए हैं, मेरे चनल को ज़रूर सब्सक्राइब किजिए और घंटी क